नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा चर्चा करेंगे आर्थिक स्तर के बारे में। मतलब मेष लगन की अगर कुंडली है तो उसका जो आर्थिक स्तर है वो किस तरह से देखा जा सकता है, या फिर आपके कुंडली में जो भी हम योग डिस्कस करने जा रहे हैं वे यदि होंगे तो आपका जो आर्थिक स्तर है वो काफी अच्छा कहलाएगा या फिर काफी अच्छा हो सकता है। चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। नॉर्मली ये प्रश्न बहुत सारा पूछा जाता है, मतलब स्त्री या फिर पुरुष दोनों वर्ग से, कि मेरा जो आर्थिक स्तर है वो किस प्रकार का होगा। तो हर, क्योंकि पैसे के बिना कुछ बातें होती नहीं है, तो ये पूछना भी लाजमी है कि आर्थिक स्तर है वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि हर एक कुंडली में दो, दो, पाँच, आठ, ग्यारह इन स्थान के जो अधिपति होते हैं वो सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। मतलब इस स्थान के जो अधिपति है होते हैं, इनकी यदि युति आपके कुंडली में होगी तो जो आपको पैसे का जो स्तर है वो काफी अच्छा हो सकता है, या फिर पैसे के मामले में कभी कोई बड़ी प्रॉब्लम आपको देखने नहीं मिलेगी। अब यहाँ पर और एक जो बात है वो भी थोड़ी महत्वपूर्ण होते हैं, जो कि ज्योतिष में नियम भी होता है कि केंद्र कोण के जो अधिपति होते हैं उनकी यदि युति भी होगी कुंडली में तो भी आपकी जो कुंडली है वो काफी अच्छी मानी जाएगी। तो ये जो दो नियम है वो सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। और यदि यह जो नियम है वो अगर यदि आपके कुंडली में काफी अच्छे तरीके से इन ग्रहों की जो युति है वो अगर होती है या फिर काफी अच्छे स्थान में यह ग्रह होते हैं तो फिर आपको पैसे के मामले में चिंता करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर पैसे किस तरह से आएंगे, किस प्रकार से आएंगे, ये जो बात है वो थोड़ी अलग है, इसके बारे में भी हम वीडियो बनाएंगे। लेकिन अगर मेष लगन की कुंडली है तो आपको देखने भर से ही पता लग सकता है कि वो जो कुंडली है वो उसका जो आर्थिक स्तर है वो किस प्रकार का है। अब आर्थिक स्तर में भी काफी अलग अलग से मायने होते हैं, मतलब अच्छा है, ठीक है, बहुत अच्छा है या फिर राजयोग कारक है, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले जो बेसिक स्तर है उसके बारे में चर्चा करेंगे। जैसे मैंने अभी कहा कि आपके कुंडली के दो, पाँच, आठ, ग्यारह स्थान के जो अधिपति है वे अच्छे होना, स्वयं के राशि में होना या फिर इन्हीं स्थानों में होना वो सबसे महत्वपूर्ण है। जैसे कि आपकी कुंडली में दो, पाँच, आठ, ग्यारह स्थान के जो अधिपति है वो है शुक्र, रवि, मंगल और शनि। तो शुक्र, रवि, मंगल और शनि यह जो ग्रह है, यह ग्रह यदि दो, पाँच, आठ, ग्यारह स्थान में होंगे तो पैसे के मामले में जो बातें हैं वो आपके लिए ठीक रहेगी, मतलब पैसे के मामले में कोई बड़ी दिक्कत नहीं आएगी। उसी प्रकार यह जो अभी ग्रह ग्रह मैंने गिनवाए, जैसे कि शुक्र, रवि, मंगल और शनि, इनकी युति भी यदि आपकी कुंडली में इन स्थानों में होगी तो आपकी जो कुंडली है आर्थिक स्तर पर काफी अच्छी मानी जाएगी। मतलब आर्थिक मामले में कोई बड़ी दिक्कतों का सामना आपको करना नहीं पड़ेगा, जो कि काफी अच्छी बात है।
अब यहाँ पर और एक मैंने जैसे कहा कि आर्थिक जो स्तर है वो यदि इस प्रकार का होगा तो आपकी जो कुंडली है वो बेसिक लेवल पर है, मतलब आर्थिक स्तर में कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगे। लेकिन केंद्र कोण स्थान के जो अधिपति है, जो मैंने दूसरा नियम कहा, तो उसके जो अधिपति है वे यदि इन ग्रहों के साथ होंगे या फिर केंद्र कोण में होंगे, जब जैसे कि केंद्र स्थान की जो अधिपति है वो कौन सा है, ये जो केंद्र स्थान है एक, चार, सात और दस, इस स्थान के जो अधिपति है वो आपके केंद्र कहलाएंगे। मतलब मंगल, चंद्रमा, शुक्र और शनि, इन स्थान यह जो स्थान के अधिपति है। उसी प्रकार कोण स्थान मतलब रवि और गुरु, ये जो दो मतलब और ग्रह है मंगल, चंद्र, रवि, शुक्र और गुरु और शनि, यह यदि ग्रह यदि युति केंद्र प्रतियोग में होंगे तो ऐसी जो कुंडली होती है वो बहुत ही अच्छी मानी जाएगी। मतलब युति में होंगे, त्रिकोण योग में होंगे तो भी वो जो कुंडली है वो आर्थिक स्तर पर काफी अच्छी मानी जाएगी, जो कि बहुत ही अच्छी बात होगी। अब यहाँ पर यदि मैंने जैसे कहा कि किसको किस कोई भी अगर बात, मतलब जैसे हम आर्थिक स्तर पर चर्चा कर रहे हैं तो वहां पर आपको लक का साथ मिलना भी काफी महत्वपूर्ण होता है। तो यदि आपके कुंडली में जो गुरु है, यहाँ पर जो भाग्येश है वो गुरु है, तो गुरु यदि आपके कुंडली में अच्छा होगा, केंद्र कोण में होगा, ये केंद्र स्थान है और ये कोण स्थान है, तो यहाँ पर यदि गुरु होगा तो आपके लिए धन का जो लाभ मिलना या फिर भाग्य का साथ मिलना काफी अच्छा होता है। तो मोटे तौर पर अगर कहा जाए, मतलब ब्रॉड थिंकिंग में अगर कहा जाए, तो जैसे मैंने अभी कहा कि मंगल, शुक्र, रवि, शनि और इनके साथ यदि गुरु और चंद्रमा होगा तो ये जो ग्रह योग है, यह जो ग्रह मंगल, शुक्र, रवि, शनि, गुरु, चंद्र, तो मोटे तौर पर अगर देखा जाए ये जो ग्रह है वे यदि आपके केंद्र कोण में होंगे, यह केंद्र स्थान है, उसी प्रकार ये कोण स्थान है, या फिर आपके लाभ, आपके लाभ या फिर धन स्थान में ये यह जो ग्रह योग है इनकी युति होगी तो आपकी जो कुंडली है वो बहुत अच्छी मानी जाएगी आर्थिक स्तर पर। अब जैसे कि यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, छह ग्रह है, तो ये जो ग्रह है वो यदि इन स्थानों में होंगे, केंद्र कोण स्थान में होंगे या फिर लाभ या फिर धन स्थान या फिर लाभ स्थान में इनकी युति जितनी ज्यादा होगी, या फिर ये जो ग्रह है वो परस्पर यदि त्रिकोण योग में होंगे तो ऐसी जो कुंडली है वो आर्थिक स्तर पर बहुत ही अच्छी मानी जाएगी, बहुत ही ज्यादा शुभ फलदायी मानी जाएगी। ऐसी जो कुंडली है जितने ज्यादा ग्रह योग होंगे या फिर जितने इनकी जो प्लेसमेंट है वो यदि इन स्थान में होगी तो आपकी जो कुंडली है वो बहुत ही आगे जाएगी। आर्थिक स्तर पर आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर दो तीन बातें हैं जिस पर ध्यान देना बहुत ही ज्यादा आवश्यक है। जैसे कि रवि और शनि की जो युति है वो नॉर्मली अशुभ फलदायी मानी जाती है। मतलब यदि रवि शनि की युति या फिर प्रतियोग होगा कुंडली में तो आपको आपकी आपकी जो लाइफ होती है वो काफी ज्यादा स्ट्रगल वाली होती है। स्ट्रगल करके ही आपको जो सफलता है वो मिलती है और जो स्ट्रगल है वो बाकी बाकी जो लोग होते हैं अगर उनसे कंपेयर करते हो, तुलना करते हो तो आपको ज्यादा स्ट्रगल करनी पड़ती है। तो ये बात ठीक है, लेकिन आपको पैसे के मामले में यदि आपका मेष लगन है तो ज्यादा कुछ प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी, जो कि काफी अच्छी बात होती है। तो कुल मिला के देखा जाए या फिर मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो ग्रह योग है या फिर ये जो ग्रह है वो यदि ज्यादा इन स्थानों में होंगे, केंद्र कोण, धन और लाभ स्थान में होंगे, तो आपकी जो कुंडली है वो आर्थिक स्तर पर बहुत ही अच्छी मानी जाएगी। इसमें किसी भी प्रकार के प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएंगे। और सबसे महत्वपूर्ण बात देखिए, ये जो बात मैं कहने जा रहा हूँ वो करीबन हर सुख के लिए लागू होती है, जो कि है आपकी हेल्थ। यदि आपकी हेल्थ अच्छी है तो आपको जो सभी जो अगर आपकी कुंडली में बाकी अच्छे योग होंगे तो आपको मिलेंगे और वो और आप उनका उपभोग भी लेंगे। आप कई आपने कई दफा देखा होगा कि बहुत ज्यादा संपत्ति होने के बावजूद भी हेल्थ इश्यूज आने के कारण वे जो व्यक्ति होते हैं कभी-कभी बेड रिडन होते हैं, कभी-कभी इनकी जो हेल्थ इश्यूज होते हैं वो काफी ज्यादा होते हैं, जिसके कारण उसका जो उपभोग है वो नहीं ले पाते। तो यदि आपके कुंडली में जो मंगल जो है, मतलब मेष लगन के लिए मंगल और बुध जो ग्रह है वो सबसे महत्वपूर्ण होते हैं हेल्थ के बारे में। तो ये यदि मंगल बुध की युति है तो आपको हेल्थ इश्यूज ज्यादा आ सकते हैं, लेकिन ऐसे जो व्यक्ति होते हैं इनकी जो बौद्धिक होती है काफी ज्यादा पावरफुल होते हैं। मंगल केतु की युति है या फिर मंगल शनि की भी युति यदि अष्टम षष्ठ भाव में होगी तो वो बहुत ही अशुभ फलदायी मानी जाएगी। हालांकि मंगल शनि की युति आपको व्यवहारिक तौर पर या फिर पैसे के मामले में काफी अच्छी होगी। अब यहाँ पर जैसे हम चर्चा करते हैं तो आपके कुंडली में मंगल और बुध का अच्छा होना बहुत ही मायने रखता है। तो हम जैसे आर्थिक स्तर के बारे में चर्चा कर रहे थे तो आपको अभी पता चल चुका होगा कि यह जो ग्रह है वो यदि आपके कुंडली में अच्छे होंगे, अच्छे स्थान में होंगे तो आपकी जो कुंडली है वो काफी अच्छी मानी जाएगी। अब यहाँ पर एक थंब रूल मैं आपको कहना चाहूंगा जो कि आपके लिए थोड़ा महत्वपूर्ण भी है। मतलब इसके लिए आपकी कुंडली में कौन सा लगन है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होता, लेकिन जो तीन शुभ ग्रह है जैसे कि शुक्र, चंद्र और गुरु, ये जो तीन नैसर्गिक शुभ ग्रह है वे यदि आपके कुंडली में द्वितीय, चतुर्थ, पंचम या फिर लाभ स्थान में होंगे तो भी आपके कुंडली को बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। पैसे जो है वो आते ही रहेंगे या फिर पैसे के मामले में बहुत एक्सट्रीम पर जो बात है वो नहीं जाने की। जैसे कि कई दफा ऐसे भी होता है कि हम जो चर्चा करते हैं नॉर्मली देखते हैं कि आपका जन्म जिस भी स्तर पर हुआ होगा, मतलब आर्थिक स्तर पर, उससे अगर ऊपर उठने वाला अगर आपकी कुंडली है तो आपकी जो कुंडली आर्थिक स्तर पर काफी अच्छी मानी जाएगी। उस स्तर से अगर नीचे जाने वाली कुंडली है तो वो आपकी जो कुंडली है वो आर्थिक स्तर पर ठीक नहीं मानी जाएगी। अब यहाँ पर फिर से यह प्रश्न आता है, फिर आर्थिक स्तर पर जो पॉवर्टी लाइन के नीचे या फिर आपका जो आर्थिक स्तर है उसके नीचे की कुंडली जो है वह कैसे समझे। उसके लिए हम जो आ, बाकी का जो ये जो बा, बात है उसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे, क्योंकि उसके लिए भी कई प्रकार के जो ग्रह योग है वो महत्वपूर्ण होते हैं। उसके स्थान कौन से होते हैं, किस प्रकार के होते हैं, वो ज़्यादा डिटेल में वो, वो जो दूसरा जो वीडियो होगा उसमें कहा जाएगा कि आर्थिक स्तर है वो किस तरह से नीचे आता है। लेकिन अब जो बात है, मैंने जैसे कहा कि आपकी कुंडली में ये जो ग्रह है वे यदि केंद्र कोण या फिर आपके लाभ और धनस्थान में होंगे, युति या फिर त्रिकोण योग में, तो आपके लिए बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। या फिर यह जो नैसर्गिक शुभ ग्रह है चंद्र शुक्र गुरु, वे भी यदि आपके द्वितीय चतुर्थ पंचम भाग्य या फिर लाभ स्थान में होंगे तो भी आपके लिए बिल्कुल भी चिंता करने की जरूरत नहीं है। मैं यहाँ से यहाँ से पर फिर से यह बात कहना चाहूंगा कि यहाँ पर मैंने आपका जो शारीरिक स्वास्थ्य है उसके बारे में ज़्यादा नहीं कहा, लेकिन शारीरिक स्वास्थ्य भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। उसी प्रकार पैसे कहाँ से आएंगे, कैसे आएंगे, उसके बारे में भी ज़्यादा नहीं कहा है। नॉर्मली कुंडली देखने के बाद आपको यदि आप ये जो नियम है वो अगर लागू करते हैं तो आपको पता चल सकता है कि कुंडली का जो आर्थिक स्तर है वो किस प्रकार का है। अब यहाँ पर जो पैसे हैं वो आप नौकरी से कमाओगे, बिजनेस से कमाओगे, या फिर स्टॉक एक्सचेंज एक्सचेंज से कमाओगे, या फिर किसी अन्य कारण से कभी-कभी इजी मनी भी मिलता है, उसके जो परिणाम है उसको वो किस प्रकार से मिल सकते हैं, उसके लिए जो ग्रह योग है इन्हीं ग्रहों से वो ग्रह योग निकलते हैं। लेकिन वो ग्रह योग कैसे हैं, किस प्रकार के हैं, उसके बारे में भी आने वाले कुछ वीडियो में हम चर्चा करेंगे, क्योंकि अभी इसके बारे में अगर चर्चा की तो जो वीडियो है वो काफी लंबा हो सकता है। लेकिन अब के बाद ये जो ग्रह योग है या फिर ये जो ग्रह योग ग्रह जो है वो आपको ध्यान में रखने होंगे और इसकी जो प्लेसमेंट है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होगी। मैं फिर से कहना चाहूंगा कि आपके कुंडली में प्रथम भाव, द्वितीय, चतुर्थ, पंचम, भाग्य, दशम और ये जो लाभ भाव है, इन भाव में इन ग्रहों की यदि युति होगी या फिर त्रिकोण योग में होंगे तो आपकी जो कुंडली है वो अच्छी मानी गई, अच्छी मानी जाएगी। जितने ज्यादा युति या फिर त्रिकोण योग होंगे या फिर इन ग्रहों की प्लेसमेंट आपके इन स्थानों में होगी, उतनी अच्छी आपकी जो कुंडली है वो देखी जाएगी। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।